सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम लोग संविधान की अनुसूचियों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो exam में आने की यहाँ से प्रबल संभावना होती है। तो आइए देखते हैं संविधान की अनुसूचियों के बारे में। तो अनुसूचियाँ, भारत के मूल संविधान में आठ अनुसूचियाँ थीं, जो वर्तमान में बारह अनुसूचियाँ हैं। तो ये जो पहली जो अनुसूची है यह है राज्य व संघ राज्य क्षेत्र से संबंधित है। दूसरी जो अनुसूची है वो भारत के भारतीय संघ के पदाधिकारियों को मिलने वाले वेतन, भत्ते तथा पेंशन आदि से संबंधित है। तीसरी अनुसूची भारतीय संघ के कुछ पदाधिकारियों के शपथ और प्रतिज्ञान के प्रारूप से संबंधित है। जो चौथी अनुसूची है ये भारत के राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों जैसे जम्मू और कश्मीर, दिल्ली व पुडुचेरी के राज्यसभा के राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का वर्णन करते हैं। पांचवी अनुसूची जो है अनुसूचित क्षेत्रों तथा अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन एवं नियंत्रण के बारे में उपबंध किया गया है। जो छठवीं अनुसूची है इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध है। अगला जो है आपका सातवीं अनुसूची। सातवीं अनुसूची में जो है केंद्र व राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन के बारे में उपबंध किया गया है। तो इसमें तीन सूचियां हैं। तो पहला जो है संघ सूची, दूसरा राज्य सूची और तीसरी जो है समवर्ती सूची है। तो जो पहला जो है संघ सूची जो है इसमें पहले संतानवे विषय थे, लेकिन वर्तमान में अंठानवे विषय हैं। और संघ सूची में शामिल विषयों पर केवल केवल संघ कानून बना सकता है। तो और जो संघ सूची से जो संबंधित विषय हैं यह हैं रेडियो, टेलीविज़न, शेयर बाजार, डाकघर, बचत बैंक, जनगणना, Banking, बीमा, रक्षा, Railway आदि से आदि जो है संघ सूची के विषय हैं। दूसरा जो है राज्य सूची, इसमें कुल छाछठ विषय हैं और जो वर्तमान में उनसठ विषय हैं, लेकिन जिस पर कानून बनाने का अधिकार केवल राज्य सूची को है, राज्य सरकार को है। इसमें जो राज्य सूची से संबंधित जो विषय हैं ये है Police, लोक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता है, कृषि है, Railway Police है, पंचायती राज है, प्रतिकर व्यक्ति है, पंचायती राज एवं भूमि सुधार जो है कि राज्य सूची से संबंधित विषय हैं। तीसरा जो है आपका समवर्ती सूची, इसमें सैंतालीस विषय थे जबकि वर्तमान में बावन विषय हैं, जिस पर कानून बनाने का जो अधिकार है संघ एवं राज्य दोनों को है। इसमें जो समवर्ती सूची से संबंधित जो विषय है आपका जनसंख्या नियंत्रण है, परिवार नियोजन है, शिक्षा है, वन है, दंड प्रक्रिया है, विवाह विच्छेद यानी कि तलाक है एवं गोद लेना आदि जो है समवर्ती सूची से संबंधित विषय हैं।
और अगला आपका है आठवीं अनुसूची। तो आठवीं अनुसूची में जो है भा-, भारतीय भाषाओं से जो संबंधित जो भाषा है, जैसे कि इसमें बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है, उल्लेख की बाईस भाषाओं का जो उल्लेख किया गया है। इसमें जो मूलतः जो संविधान में चौदह भाषाएं थी, लेकिन इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी को और इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में कोंकणी, नेपाली तथा मणिपुरी को और बानवें संविधान संशोधन दो हज़ार चार में संथाली, डोंगरी, मैथिली तथा बोडो को शामिल किया गया था। अगला जो है आपका नौवीं अनुसूची। नौवीं अनुसूची जो है प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में शामिल किया गया था। उसमें भारत के जो प्रधानमंत्री थे, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल में नौवीं अनुसूची को शामिल किया गया था। जो आपका दसवीं अनुसूची है यह दल बदल से संबंधित है, इसके बाद से संबंधित है। ये जो बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में शामिल किया गया था। अगला जो है आपका एक ग्यारहवीं जो अनुसूची है, इसमें पं-, पंचायतों के अधिकार, प्राधिकार तथा दायित्व के बारे में उपबंध किया गया है। इसमें जो है तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था और इसमें उनतीस विषय हैं। जो आपकी बारहवीं अनुसूची है, इसमें नगर पालिका के प्राधिकार, अधिकार तथा दायित्व आदि से संबंध आदि से आदि को उपबंध किया गया है। इसमें जो है कि आपकी ये बारहवीं अनुसूची जो है चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में संविधान में शामिल किया गया था। इसमें कुल अट्ठारह विषय हैं जो शहरी, स्थानीय एवं निकाय से संबंधित हैं। ये रहा अनुसूची से संबंधित प्रश्न जो exam में पूछे जाते हैं, तो आप लोग इसे देख लीजिएगा। सभी साथियों को जय हिंद।